तो बच्चों आप आ गए। चलिए बच्चों, आज मैं खड़ा हूँ यूएनओ यानी यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर्स पे, जो है न्यूयॉर्क शहर में, संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में। बच्चों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना के कारण क्या थे। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट स्टार्ट हुई बच्चों 1914 में, जब ऑस्ट्रिया और हंगरी यूरोप के दो बड़े देशों ने सर्बिया पर अटैक कर दिया। सर्बिया की ज़मीन कब्जाने के लिए हुआ ये अटैक रशिया को रास नहीं आया और रशिया ने भी सर्बिया का साथ दिया। देखते ही देखते 50 से ज़्यादा देश इस युद्ध में शामिल हो गए और वर्ल्ड वॉर फर्स्ट की शुरुआत हुई। 1918 में इस विश्व युद्ध का अंत हुआ, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट का अंत हुआ, जिसका परिणाम सर्वनाश निकला और जर्मनी को अपनी मिलिट्री ज़मीन व पेनल्टी तक जुर्माने के तौर पर भुगतनी पड़ी। 1919 में फ्रांस की राजधानी पेरिस में ट्रीटी ऑफ वर्साइल हुई, जिसके तहत जर्मनी के ऊपर ये सभी पाबंदियां लगाई गई कि आपको अपनी मिलिट्री कम करनी होगी, पेनल्टीज देनी पड़ी और ये सब कुछ हुआ जो एक युद्ध के अंत में होता है। 1920 में कुछ देश सामने आए और उन्होंने मिलकर लीग ऑफ नेशंस की स्थापना करी, जिसका उद्देश्य था विश्व में सुरक्षा और शांति को स्थापित करना। यानी कोई देश किसी देश पर हमला करेगा तो लीग ऑफ नेशंस उसके ऊपर एक्शन लेगा। एक एग्रीमेंट किया गया, उसके तहत सभी देश सभी देशों के हितों की रक्षा करेंगे। कोई भी देश यदि आर्थिक या माली हालत से गुजर रहा होगा, किसी बुरी स्थिति से गुजरेगा, तो सभी देश मिलकर उसकी रक्षा करेंगे। लेकिन जिस उद्देश्य से लीग ऑफ नेशंस की शुरुआत की गई थी वो उद्देश्य पूरा ना हुआ और उन्नीस सौ उनतालीस में जर्मनी के एक तानाशाह हिटलर ने पोलैंड पर एक बार फिर आक्रमण कर दिया। पोलैंड पर आक्रमण देख एक बार फिर रशिया, ब्रिटेन, फ्रांस, इटली और समस्त देश पोलैंड की तरफ से युद्ध में कूद पड़े और 50 से ज़्यादा देश एक बार फिर विश्व युद्ध द्वितीय यानी वर्ल्ड वॉर सेकंड में शामिल हो गए और हुआ वही सर्वनाश। 1945 में जब इस युद्ध का अंत हुआ तो जर्मनी एक बार फिर हाशिए पर जा चुका था, क्योंकि युद्ध में होता वही है परिणाम यानी नुकसान, आर्थिक और सामाजिक नुकसान। यानी यदि कोई देश युद्ध में भाग लेते हैं तो उनको क्षति उठानी पड़ेगी, वो क्षति आर्थिक हो या सामाजिक। इसी युद्ध के परिणाम स्वरूप इक्यावन देश सामने आए और 24 अक्टूबर 1945 को यूएनओ यानी यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए के न्यूयॉर्क शहर के मैनहट्टन टाउन में की गई।
इस यूएनओ को स्थापित करने का उद्देश्य था विश्व में शांति व सुरक्षा स्थापित करना। यूएनओ के छह विभिन्न अंग होते हैं बच्चों। ये छहों विभिन्न अंग पूरे विश्व में शांति व सुरक्षा को स्थापित करने में मदद करते हैं। यूएनओ के छह मुख्य ऑर्गन यानी अंग हैं, जिसमें से पांच के हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क में ही हैं। एक यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, जिसका हेडक्वार्टर द हैग नीदरलैंड्स में है बच्चों, यानी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। यदि दो लोगों में विवाद होता है तो लोग कोर्ट में जाते हैं। यदि दो देशों में कोई विवाद होगा, किसी भी मसले पर विवाद हो सकता है, तो लोग अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जा सकते हैं, जहां पर पंद्रह जजेस को नियुक्त किया जाता है। और क्लास में चलकर आपको ये भी बताएंगे कि यूएनओ के अंडर में और कितने विभिन्न ऑर्गेनाइजेशंस काम करते हैं जो विश्व में शांति व सुरक्षा स्थापित करने में यूएनओ की मदद करते हैं। चलिए बच्चों चलते हैं क्लास में, चलते हैं क्लास में। तो बच्चों कैसा लगा आपको यूएनओ के बारे में जानकर? कैसा लगा बच्चों? यूएनओ की स्थापना क्यों हुई थी, कौन बताएगा? यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन की स्टैब्लिशमेंट क्यों हुई, वाई, कौन बता रहा है? चलिए रुद्राक्षी बताइए मेरे को, कोई भी एक बच्चा बता दे।
यस सर। सर जब दो देशों के बीच में जब युद्ध हो रहा था तो उस कारण उन तो उसके यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन इसलिए बनी थी ताकि अगर आगे चल के और भी कोई युद्ध हो तो सारे देश एक दूसरे का साथ देंगे।
जी, जो गलत करेगा, यानी एक संगठन बना, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट फर्स्ट हुआ, वर्ल्ड वॉर सेकंड हुआ, विश्व पीछे गया, बहुत नुकसान हुआ, ट्रेड का नुकसान हुआ, लोगों का पैसे का नुकसान हुआ, सामाजिक स्थिति बदली लोगों की। एक बात बताइए, अगर किसी देश में युद्ध होगा तो इतनी बुरी स्थिति आ जाएगी तो बच्चे पढ़ थोड़ी पाएंगे, बच्चे भीख मांगेंगे, बच्चे स्कूल नहीं जा पाएंगे क्योंकि स्कूल ध्वस्त हो जाएंगे, पैसा नहीं होगा देश के पास क्योंकि आप युद्ध कर चुके हैं। तो ये सारी परिस्थितियों को ओवरकम करने के लिए, ये परिस्थितियां फिर से ना पैदा हो विश्व में, किसी छोटी मोटी बात पर विवाद ना शुरू हो जाए, इसे सुलझाने के लिए ही एक प्लेटफॉर्म तैयार किया गया, एक मंच दिया गया जिसका नाम दिया गया यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, और उसके हेड ऑफिस को यानी हेडक्वार्टर को स्टेब्लिश किया गया USA, United States of America. कौन से कॉन्टिनेंट में है, कौन बता रहा है मुझे, कौन से कॉन्टिनेंट में है जल्दी? United States of America is in which continent? चलिए बताइए। हाँ अंशुमान बेहरा बताइए प्लीज।
सर वो नॉर्थ अमेरिका में है।
नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में यूएसए हैं, कनाडा हैं, दो बड़े देश, और इन दोनों बड़े देशों के बीच के बॉर्डर को क्या कहते हैं? इनके बॉर्डर को कहा जाता है फोर्टी नाइन्थ पैरेलल। लिख लीजिए, अमेरिका और कनाडा के बॉर्डर को उनचासवीं पैरेलल कहा जाता है, फोर्टी नाइन्थ पैरेलल। ये दो देशों के बीच की जो बाउंड्री है ना, इधर कनाडा और नीचे की तरफ क्या यूएसएसआर फैला हुआ है, इसी लाइन को, इनके बॉर्डर को कहते हैं फोर्टी नाइन्थ पैरेलल।
क्या कहते हैं? फोर्टी नाइन्थ पैरेलल लाइन, ठीक है। ऐसे ही नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच की लाइन को बोलते हैं अड़तीसवीं पैरेलल, ठीक है। चलिए, जो, जो चीज़ें पता है वो बता दी जाती है। ये कौन है, ये क्या है? यही यूएनओ का वो हेडक्वार्टर है, ये वो बिल्डिंग है जहाँ पर पूरे यूएनओ का स्टाफ बैठता है और वर्ल्ड वाइड हर देश में इनका स्टाफ बैठता है और उस देश की सारी रिपोर्ट यूएनओ को जाती है कि यहाँ पर आर्थिक, सामाजिक, ह्यूमन राइट्स, बच्चों की एजुकेशन की पूरी रिपोर्ट जाती है। जानते हैं आप लोग, आपकी एजुकेशन का पूरा डाटा जाता है, किस देश में कितने लोग किस बीमारी से ग्रसित हैं, कितने कितने लोग पोलियो से ग्रसित। इंडिया पोलियो फ्री हो चुका है, याद रखना। India is only country in the world which is polio free. लिखिए, पोलियो फ्री हो चुका है इंडिया। समझ में आ रहा है सबको? इंडिया एक, एक ऐसी कंट्री जो पोलियो फ्री हो चुका है। बड़ी घातक बीमारी थी पोलियो का वायरस, गंदे पानी से आ जाता था, बड़ी गंद, बड़ी घातक बीमारी। चलिए, पोलियो फ्री हो चुका है। तो ये सारी चीज हर देश के इन सभी डाटा की, कितने बच्चे पढ़ने जाते हैं, कितने बच्चे नहीं जाते, कितने बच्चों को कितना न्यूट्रिशन मिलता है, खाने को कितना मिलता है, सही उनको डाइट मिल रही है कि नहीं मिल रही, कितने बच्चे कुपोषण के शिकार हैं, कितने लोग कर्ज में रह रहे हैं, कितने लोगों की रोज की आय कितनी है, ये सब चीज का डाटा तैयार होता है बेटा, होता है ना, सारा डाटा तैयार होता है, यूएनओ के पास जाता है। और अगर किसी देश को कोई दिक्कत होती है, कोई परेशानी होती है, तो यूएनओ ने अलग अलग और ऑर्गेनाइजेशंस भी बना रखे हैं अपने। क्या बना रखे हैं? अलग अलग और ऑर्गेनाइजेशंस भी बना रखे हैं जो क्या करते हैं, मदद करते हैं। जैसे वर्ल्ड बैंक बना, जब यूएनओ बना तो वर्ल्ड बैंक बना। एक, एक बैंक आपके घर के आसपास है जो अपने इंडियन बैंक्स है, लेकिन वर्ल्ड बैंक का काम क्या है, किसी भी देश के अंदर कोई अगर मान लो कोई जैसे कोरोना आ गया था, बहुत भयंकर आ गया और किसी देश के पास बड़ी गरीबी है, पैसा नहीं है, तो वर्ल्ड बैंक उसको क्या देता है, लोन देता है। कोई बात नहीं, आप अपना काम चलाओ, टेंशन मत लो। अगर मान लो आप में से किसी बच्चा है, मान लो आपका ही कोई दोस्त है, उसके पास पैसे नहीं है दस Speedy Brains क्लास को ज्वाइन करने का, तो हमारा सबका फर्ज नहीं है कि हम उसका साथ दें। क्या ये हम लोगों का फर्ज नहीं है सबका कि कोई बच्चा अगर पढ़ना चाहता है और उस पर पैसे नहीं है मान लो, तो the Speedy Brains क्या करेगा, ऐसे बच्चों को जो सचमुच में पढ़ना चाहते हैं और सचमुच में बेचारों में पैसा नहीं है, the Speedy Brains उनको फ्री में ज्वाइन करा लेगा। ये मैं बोल रहा हूँ, फ्री में ज्वाइन होंगे वो बच्चे जिन-, जिनके अंदर क्या टैलेंट है, जो पढ़ना चाहते हैं। तो और क्या होगा फिर, Speedy Brains ने क्लासेस ज्वाइन करा दी। मान लो किसी बच्चा, कोई बच्चा उसके पड़ोस में रहता है, वो उसे कपड़े दिया आया, कोई बच्चा पास में रहता है, उसने उसको खाने का अरेंजमेंट करवा दिया। तो यही होता है क्या सोसाइटी, इसी को क्या बोलते हैं, सोसाइटी। तो ऐसे ही हमारी ग्लोबल सोसाइटी भी है, ऐसे ही हमारी वैश्विक सोसाइटी भी है। पूरी धरती के देश एक दूसरे के साथ मिलकर काम करें, यही उद्देश्य था यूएनओ को स्थापित करने का। कहीं पे बहुत बीमारी फैल गई है, बहुत त्रासदी आ गई है, तो जिन देशों में, मान लो किसी देश में सिनकोना की ट्री बहुत है, सिनकोना की ट्री मलेरिया की दवा बनती है, तो फटाफट वो मलेरिया की दवा उस देश से दूसरे देश भेजी जाएगी, फटाफट भेजी जाएगी, मलेरिया फैल गया बचाओ। और क्योंकि भाई मलेरिया अगर उसके देश में फैला है तो कल को तुम्हारे देश में भी आ सकता है ना, इसीलिए सारी चीजें हैं। अब जैसे पोलियो का वायरस फैला था, पता है आपको, पोलियो का वायरस फैला था और गांव के गांव उजाड़ देता था सबको, पोलियो, पैर से विकलांग बच्चे, स्पाइन की दिक्कत, स्पाइनल कॉर्ड और नर्वस सिस्टम को कर देता है ना खराब। तो पोलियो की दवा भारत ने बना रखी थी, दो बूंद जिंदगी की, OPV, oral polio vaccine, OPV is a oral polio vaccine, लिख लीजिए, ये क्वेश्चन है। OPV, O oral polio vaccine, polio की डोज। देखो सर के मुंह से जो निकला वो क्वेश्चन बन जाएगा, बता रहा हूं मैं, ये सब क्वेश्चन है, polio virus, virus, viral disease का क्वेश्चन है। ओरल पोलियो वैक्सीन, दो बूंद जिंदगी की, ठीक है। सब बच्चों ने पिए ना, कोई ऐसा है जो पोलियो पीने की जरूरत नहीं पड़ी हो? ऐसा है क्या कोई? अरे कोई भी नहीं है भाई, नहीं पिया होता तो पोलियो हो जाता, ठीक है। चलिए ओ ओपीवी, अब ये ओपीवी की कमी जिन देशों में पड़ी ना, पहले तो भारत ने अपने आप को क्या किया, पहले क्या, जब हमारे देश के प्रधानमंत्री थे नरसिम्हा राव, एक प्रधानमंत्री हुए, इन्होंने जाके वहां बाहर बोल दिया कि हम तो पोलियो फ्री कंट्री बनाएंगे, तो लोग इनके ऊपर हंसने लगे कि इज इट पॉसिबल कि कोई पोलियो फ्री कंट्री हो जाए। लेकिन जब भारत के साइंटिस्ट, डॉक्टर और पूरी टीम लगी, सरकार लगी, देखो polio free vaccine, polio free polio की वैक्सीन बनाई गई और पोलियो वैक्सीन को बड़े मास स्तर पे, अब जैसे कोरोना की, जैसे कोरोना की वैक्सीन लगी है, अरे 100 करोड़ लोगों को वैक्सीन लगाना छोटी बात थोड़ा ही है। ऐसे पोलियो की ड्रॉप्स पिलाना, पूरा प्रचार करना, गांव-गांव आज तक पिलाते हैं, आज तक पिला, ये कोई छोटी बात है क्या? कई सालों से चल रहा है, तब जाके भारत को पोलियो फ्री घोषित किया गया, ठीक है। तो पोलियो फ्री होने के बाद सारी कंट्री समझ गई भारत में दम है, तो उन्होंने बोला भैया अपनी वैक्सीन हमारे को भी दो, दबा के दो। तो जितने देश कमजोर थे, गरीब थे, भारत ने उनको पोलियो वैक्सीन दे दी। तो यही तो यूएनओ का कहना है कि एक एग्रीमेंट हुआ है जिसके तहत सभी देश, सभी देश एक दूसरे के हितों की रक्षा करेंगे, सुरक्षा और शांति, दो वर्ड लिख लो। यूएनओ का मकसद क्या था स्थापित करने का? सिक्योरिटी यानी सुरक्षा और पीस, पीस एंड सिक्योरिटी को स्टैब्लिश करना था विश्व में, इस धरती पर, इस प्लेनेट पर, इसलिए यूएनओ का गठन किया गया। कहां पर किया गया? न्यूयॉर्क में किया गया। न्यूयॉर्क के कौन, न्यूयॉर्क के कौन सी सिट, कौन से टाउन में? मैनहट्टन टाउन में, ठीक है। किसमें? Manhattan town.
जैसे आपका गांव का नाम है ऐसे Manhattan town New York city, जैसे दिल्ली में राजेंद्र नगर, पटेल नगर, ऐसे करके, जैसे यूपी में किसी डिस्ट्रिक्ट में, फिर डिस्ट्रिक्ट के किसी शहर टाउन में। तो ये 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 बिल्डिंग आपके सामने यूएनओ की, और ये किसकी फोटो लगी हुई है, कौन है ये, कौन है बच्चों ये? ये है अभी के वर्तमान, कौन है ये? ये सेक्रेटरी जनरल, सबसे बड़ी पोस्ट होती है यूएनओ में, याद रखना। यूएनओ के सबसे बड़ी पोस्ट होती है secretary general, secretary general of United Nations. अभी कौन है? एंटोनियो गुटरेस, सेक्रेटरी जनरल कौन है? यही तो है सर, एंटोनियो गुटरेस। इनका नाम क्या है? एंटोनियो, देखा करो, गुटरेस। ये कहाँ के हैं? कि किसी भी देश के हो सकते हैं, क्योंकि ये तो विश्व पूरे वर्ल्ड का है ना ये पूरा ऑर्गेनाइजेशन। तो इनको चुना गया है कहाँ से? ये पुर्तगाल के हैं, पोर्टुगल, पोर्टुगल के हैं ये, ठीक है, राजधानी लिस्बन, पोर्टुगल के रहने वाले है ना। एंट कौन? एंटोनियो गुटरेस अभी प्रेजेंट सेक्रेटरी जनरल है। बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन आपके एग्जाम में सेक्रेटरी जनरल का भी आ सकता है, लेकिन क्वेश्चन जो आया वो बता रहा हूं, ये भी आ सकता है। एंटोनियो गुटरेस छोटे मोटे आदमी नहीं है, वर्ल्ड की सबसे बड़ी संस्था यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल, बाकी सब इनसे नीचे होते हैं, ये बात याद रखना। सेक्रेटरी जनरल सुप्रीम ऑफिसर होता है यूएनओ का, यूएनओ के सेक्रेटरी जनरल को सुप्रीम ऑफिसर। चलिए, और यूएनओ की, यूएनओ का फ्लैग देख लिया, ये रहा। अब ये पूरे वर्ल्ड का मैप, और ये आया मेरा नॉर्थ अमेरिका। क्या आया? नॉर्थ अमेरिका। ये पूछ देखो इसकी, ये पूरा पूरा नॉर्थ अमेरिका ही है ना। और नॉर्थ अमेरिका में ये नीचे वाला क्या है? USA, United States of America. United States of America के न्यूयॉर्क शहर, देखो ये रहा मेरा न्यूयॉर्क शहर। देखो बच्चों मजा आ जाएगा आपको। ये इसी को मैंने बड़ा कर दिया, ये सिर्फ यूएसए का मैप ले आया मैं, इसमें यूएसए का ही सिर्फ मैप है, यहाँ पे ले आया मैं। यूएसए के मैप के इस तरफ यहाँ पर इधर देखो ये रहा ना क्या, न्यूयॉर्क, और इसी न्यूयॉर्क के मैनहट्टन टाउन में है क्या, यूएनओ। मजा आया कि नहीं? सही बताओ, मजा आया कि नहीं? यूएनओ दिखा, यूएनओ दिख रहा है देखो। और यहां पर यूएनओ और यूएनओ से वॉशिंगटन देख लो कितनी दूर है। अब किलोमीटर मत पूछना, मैंने नापा नहीं है, देख लेना आप गूगल पे। देखो वॉशिंगटन, क्या ये वॉशिंगटन, ठीक है। तो दो बड़े शहर, वॉशिंगटन डीसी राजधानी किधर है? इधर है, यानी न्यूयॉर्क किधर है और दूसरे छोर पे क्या है, वॉशिंगटन। चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं बच्चों।
नेक्स्ट कर लेते हैं। वही कहानी जो मैंने आपको पीपीटी भेजी थी, आप सबने पढ़ी होगी, किस किस ने पढ़ी थी, इसकी पीडीएफ किस किस ने पढ़ी ध्यान से? चलो एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। लीग ऑफ नेशंस 1920 के बाद लीग ऑफ नेशंस की कहानी बता चुका हूं मैं। कौन कौन नहीं जुड़ा स्टार्टिंग से? स्टार्टिंग से कौन कौन नहीं जुड़ा? कृपया करके वीडियो देख ले मैं पूरा, पूरे रिकॉर्डिंग का वीडियो देख ले मैं। एक कहानी हुई थी, वो कहानी सर ने सुनाई थी, उस कहानी को फिर से दोहरा देंगे, अभी नहीं दोहराएंगे। अब अब लीग ऑफ नेशन 1920 की बात नहीं करेंगे, वर्ल्ड वार फर्स्ट की बात कर दी थी हमने, सेकंड की बात कर रहे हैं। वर्ल्ड वार सेकंड उन्नीस सौ उनतालीस से 45 के समाप्त होने के बाद, जिसमें जर्मनी ने पोलैंड पर उन्नीस सौ उनतालीस में अटैक किया, जिसके फलस्वरूप फ्रांस और ब्रिटेन जर्मनी पर अटैक कर दिया और देखते ही देखते वर्ल्ड वॉर सेकंड में 50 से ज्यादा देश शामिल हो गए। ठीक है, 50 से ज्यादा देश। उन्नीस सौ पचास जब यह युद्ध समाप्त हुआ, जब यह युद्ध समाप्त हुआ, लगभग इक्यावन देशों ने मिलकर दुनिया में शांति और सुरक्षा स्थापित करने के लिए एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन यानी अंतर्राष्ट्रीय संगठन का इस्टेब्लिशमेंट किया 24 अक्टूबर 1945 को, जो है कहां पर? संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर के मैनहट्टन टाउन में स्थापना की, जिसे हम यूनाइटेड नेशन कहते हैं। यूनाइटेड नेशन की स्थापना याद रखना, और एक सौ तिरानवे मेंबर है इसमें, लिख लीजिए। जब ये बना था तो 51 मेंबर थे इनिशियली, इनिशियली यानी जब बना था, पहले ध्यान से सुनेंगे लिखने से पहले, इनिशियली यानी जब बना था तो इक्यावन मेंबर थे। फिर क्या हुआ, धीरे धीरे बढ़ते रहे, कोई कभी कोई देश चला गया, फिर कोई देश चला गया। अब इसका एक सौ तिरानवे मेंबर है, 193 मेंबर्स, और सबसे यंगेस्ट मेंबर है साउथ, कौन है? साउथ सूडान, साउथ सूडान, ठीक। सबसे यंगेस्ट मेंबर 2011 में बना था, सबसे यंग 2011 में बना है अभी। एक सौ तिरानवेवां देश यानी वन नाइन्टी थर्ड देश जो बना, साउथ सूडान इसका मेंबर बना। जैसे मान लो मैंने कोई अच्छा काम करने के लिए बनाया तो तीन चार बच्चे, चार इक्यावन बच्चे तो मेरे साथ आ गए। अब पृथ्वी बोल रहा है मैं नहीं आऊंगा जी अभी, फिर ये बोल रहा है, साहिल बोल रहा है मैं भी नहीं आऊंगा, फिर रेहाना बोल रही है मैं भी नहीं आऊंगी, फिर इक्यावन जब हमने कोई अच्छा काम शुरू किया तो इक्यावन के बाद क्या हुआ, क्रिस्टी आ गई, बोली कि सर मैं तो आऊंगी, आप अच्छा काम कर रहे हो, तो क्रिस्टी आ गई तो हम बावन हो गए। फिर अंशुमान आ गया तो तिरपन, फिर पृथ्वी बोला यार हम भी चलते हैं, अपन अकेले क्या करेंगे, चल हम भी चलते हैं, तो फिर हो गए चौवन, फिर साहिल भी आया पचपन, ऐसे पूरी 193 कंट्री ऐड होती गई। साउथ सूडान 193rd country है, सबसे तरोताजा यंगेस्ट मेंबर, और यंगेस्ट रिलीजन वर्ल्ड का इस्लाम बता दिया था ना, Islam is the youngest religion in the world, सबसे तरोताजा छोटा भाई। चलो कोई बच्चा आराम से सब समझेंगे। अब अब कोई दिक्कत यूएनओ की स्थापना, Green house effect clear, global warming, CO2। और हाँ एक बात और, यूएनओ इस बात का भी ख्याल रखता है, पता है आपको, यूएनओ इस बात का भी ख्याल रखता है कि वर्ल्ड वाइड ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है। क्या बढ़ रही है? Global warming. तो ग्लोबल वार्मिंग गैस पूछेगा तो CO2 सबसे ज्यादा करने वाली, ठीक है। कार्बन मोनोक्साइड भी होती है, लेकिन सबसे ज्यादा क्या बताओगे? Carbon dioxide. और एक और कंपोनेंट पूछेगा जो आपके रेफ्रिजरेटर से निकलता है, जो आपके एयर कंडीशन से निकलता है, क्या बोलते हैं? सी एफ सी। लिख लो सारे बच्चे, जो ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ावा देता है, क्योंकि ये सी एफ सी खतरनाक है ओजोन लेयर के लिए, जो कहां पर है? कौन बताएगा ओजोन लेयर कौन सी, कौन सी लेयर में है? जल्दी बताओ। सी एफ सी जो कि ओजोन लेयर को नुकसान पहुंचाता है। और सी फॉर क्लोरो और एफ फॉर फ्लोरो और सी फॉर कार्बन, तो बन गया कविता एकदम, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। लिख लो सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, लिखिए chlorofluorocarbon is dangerous for ozone layer, chlorofluorocarbon is dangerous for ozone layer so that it, so that it increases, it increases, so that it increases the temperature of, so that it increases the temperature of earth atmosphere। ठीक है, अर्थ के एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बढ़ रहा है इस वजह से, CO2 की वजह से, क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से ग्लेशियर पिघल जाएंगे। रुद्राक्षी से बात कराओ, क्लोरोफ्लोरोकार्बन
सर आपने ये सेंटेंस फिर से बोल दीजिएगा।
बेटा ऐसे लिख लो, देखो हिंदी में समझो, लिख लो क्लोरोफ्लोरोकार्बन डैमेजेस, ठीक है, damages our ozone layer present in stratosphere, ठीक है, आवर, और मैंने बता दिया आंसर, बताना नहीं था भाई, है ना। Damages our ozone layer, ozone layer की परत को डैमेज कर रहा है present in stratosphere, due to which या as a result of which the temperature of planet या अर्थ इंक्रीजेस, ठीक है, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ रहा है ना इसकी वजह से, कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से, क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से। तो आएगा ओजोन लेयर को डैमेज कौन करता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन केमिकल, ये केमिकल डैमेज करता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, एयर कंडीशंस, रेफ्रिजरेटर्स, इनसे निकलता है, ठीक है। तो इस पे बहुत पाबंदियां लगाई जा रही है, तो अब अच्छी क्वालिटी थोड़ा सा और अपडेट करके सिस्टम आ रहे हैं ताकि ये कम निकले, क्योंकि ओजोन लेयर में अगर छेद हो गया तो क्या होगा? सनलाइट, अल्ट्रावायलेट रेज आएगी, सन से जो अल्ट्रावायलेट रेज आती है वो आ जाएगी और दिक्कत हो जाएगी, ग्लेशियर पिघल रहे हैं और वाटर का स्तर बढ़ जाएगा समुद्रों में। चलिए पढ़ते हैं।
हाँ साहिल क्या बोल रहे हो? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन 24 अक्टूबर 1945 को स्थापना हुई, कोई दिक्कत?
सर।
हाँ।
सर ओजोन लेयर को सर सर ओ ओ थ्री भी बोलते हैं ना सर?
हाँ ओ थ्री बोलते हैं, बिल्कुल सही बात। ऑक्सीजन के जब तीन एटम मिलते हैं तो ओ थ्री बनता है, और, और जब दो मिलते हैं तो ओ टू ऑक्सीजन बन जाता है, लेकिन तीन मिल गए तो ओजोन लेयर का फॉर्मेशन हो जाएगा। किसका? ओजोन का। लेकिन ये प्राकृतिक रूप से होता है। अब प्राकृतिक रूप से जो है वो उसमें छेद हो जाएगा, दिक्कत होगी।
सर
जी बोले।
सर मतलब अगर हमने तीन मॉलिक्यूल ये ऑक्सीजन के सॉरी ऑक्सीजन तीन एटम मिला दिए सर तो मतलब ओजोन लेयर तैयार हो जाएगा सर।
तीन एटम, तीन एटम नहीं नहीं नेचुरली तैयार होता है, हम थोड़ी कर सकते हैं, नहीं होगा। चलिए नेचुरली होता है बेटा, ये बनता थोड़ी है, कहीं की बोले तैयार कर लिया अपना कमरे में रख लिया। ओजोन लेयर नेचुरली है स्ट्रेटोस्फीयर में, है ना। अरे बन, ऐसे बनता हो तो सब बना बना के डाल देंगे आसमान में, फिर तो जो मर्जी करो, उधम मचा दो, सीएनसी पॉल्यूशन सब करो दबा के। चलो कुछ चीजें हमारे हाथ में नहीं है। तो establish on twenty fourth of October 1945, कोई दिक्कत। और जब 1945 में बनाया गया था, पहले अध्यक्ष थे कौन? त्रिग्वे ली, नॉर्वे के। लिखिए पहले सेक्रेटरी जनरल त्रिग्वे ली, लिख लीजिए त्रिग्वे ली, नॉर्वेनियन, नॉर्वेनियन थे। नॉर्वे, नॉर्वे, नॉर्वे यूरोप की कंट्री है, ठीक है। नॉर्वे, नॉर्वे की राजधानी कौन बता रहा है? है कोई वीर जो नॉर्वे की कैपिटल बता दे? हाँ साहिल बात कराओ, साहिल से कराओ। To maintain peace and security all over world, ये सब बता चुका हूँ। पीस और सिक्योरिटी मेंटेन करने के लिए ही इसका क्या किया गया था, स्थापना। दिखाई दे रहा है सबको?
Sir Oslo.
Oslo, good. Norway की राजधानी ओस्लो। लेकिन अभी तुम्हें इससे कोई काम है नहीं फिलहाल, मतलब इसे याद करने की कोशिश मत किया करो, आपके एग्जाम में कैपिटल नहीं आएगा। इंडिया के किसी, इंडिया के किसी राज्य का कैपिटल पूछ सकता है, स्टेट का कोई कैपिटल पूछ ले, लेकिन आप मुझे लगता है और इंडिया के आसपास सेवन कंट्रीज का कैपिटल, वो तो पाँच साल के बच्चे को भी याद होता है, ठीक है। भूटान की कैपिटल कौन बता रहा है? कौन बता रहा है भूटान की? जल्दी हैंड्स अप करके बताओ। नहीं पता? साहिल पता है? बोलो।
Thimphu sir Thimphu.
Myanmar की?
Myanmar Burma.
Myanmar की बर्मा। तुम भी तो, तुम, तुम भी चले जाओ, तुम भी चले जाओ बर्मा।
नहीं सर उसको पहले बोलते थे सर अभी याद नहीं है।
म्यांमार की राजधानी है नाटक, वो कार्टून देखते हो नॉपिटो, नो नो पीटो नो पीटो नो पीटो।
हाँ नेपीडॉ सर।
मेरा बेटा पाँच साल का है, फटाफट धड़ाधड़ बताएगा सेवन कंट्रीज़ का कैपिटल यार। पाकिस्तान का बोलो।
पाकिस्तान नहीं इस्लामाबाद।
अच्छा श्रीलंका?
जय श्री जयवर्धनपुरम।
श्री जयवर्धन कोट्टे। चल इनसे बात कराओ जरा, पृथ्वी बहुत कूद रहे इनसे बात कर लें। हाँ बता दो तुम तुम नेपाल का बता दो। पृथ्वी।
सर मैंने बुक में सारे कैपिटल्स और करेंसी लिखी है।
अच्छा जरा बता दो नेपाल का, तुम बता दो तो।
सर मैंने सिर्फ रुपी वाले सारे कंट्रीज़ के लाइक किए।
तुम तुम नेपाल का मुझे कैपिटल बताओ।
सर नहीं पता।
तो लिखी है तो क्या देखने के लिए लिखी है, उसको याद करने के लिए लिखी है, उसको लर्न करो। और लर्न ऐसे मत करो, उसको जाके मैप पे देखो, कभी भूलोगे ही नहीं। ठीक है, अफ़गानिस्तान की कैपिटल कौन बताएगा? अंशुमान के पास चलते हैं, अंशुमान बेहरा के पास। कैपिटल ऑफ़ अफ़गानिस्तान।
सर मेरे को डाउट है सर।
क्या डाउट है बेटा?
सर जिसमें जो होते हैं सर वो लोग सर कितने इयर्स के सर कितने इयर्स तक होते हैं sir? Sir secretary general.
Secretary general भी बताने चल रहा हूँ ना, काहे परेशान हो?
सर और वो लोग कैसे चुने जाते हैं?
सर सेक्रेटरी जनरल को चुनने का काम उंगा का होता है, अभी चलने दो, दो पूरा काम। अरे चलने दो गुरु, चलने दो, अभी बहुत आएगा इसमें, कहानी है अभी पूरी। आराम से बैठो, दिल थाम,
सर मेरे को सर सर मेरे को अफ़गानिस्तान का तो नहीं पता सर। सर मैं सर मैं सर मेरे को मलेशिया का पता है सर।
एकदम एकदम दिल थाम के बैठो, सब बताएँगे। क्या कह रहे हो? हैं?
सर मेरे को मलेशिया का पता है सर।
क्या करना है? मलेशिया घूमना है?
नो सर मलेशिया का पता है सर मैं मलेशिया घूम के आ चुका इसीलिए।
क्या है मलेशिया की?
सर मलेशिया का सर कुआलालंपुर।
कुआलालंपुर। देखो तुम घूम के आए तो भूले नहीं, ऐसे ही मैप देखा करो। विनायक नाच रहा है, विनायक। हाँ विनायक क्या बताओगे, बताओ तुम नेपाल का बता दो विनायक आज।
सर हम नेपाल गए भी हैं काठमांडू और अफगान अफ़गानिस्तान का काबुल।
अफ़गानिस्तान, काबुल, काठमांडू, श्रीलंका, जयवर्धने कोटे, भूटान, थिम्पू, भूटान का थिम्पू और म्यांमार का नौपिडो, बांग्लादेश का, बांग्लादेश का ढाका। चलो ये सब आ सकता है। और अपनी ट्वेंटी एट कैपि अपनी याद कर लेना, क्या याद रखो, सुनो मेरी बात, नाइन यूनियन टेरिटरीज, सारे बच्चे कल मैं पूछूँगा, कुछ भी पूछ सकता हूँ। नाइन यूनियन टेरिटरीज और अट्ठाईस का कैपिटल याद रहना चाहिए। स्टेट्स अट्ठाईस है ना, किसी के किसी के देश में उनतीस भी है क्या? चलो सौ में से बात करते हैं। चलिए यूएनओ की स्थापना हो गई और उसके बाद इक्यावन मेंबर जो थे,
मेरे को एक डाउट
बोलिए सब, बोलिए।
सर मैं जब परसों वो यंग वंस का पेपर दे रहा था तब वहाँ पे क्वेश्चन था what is called young one of parrot, तब सर मैंने वहाँ पे मैंगोट कर दिया और आंसर में आंसर में सर चिक दिखा रहा था।
नहीं, कहाँ पे आपके उसमें पेपर में?
Yes sir.
कोई बात, मैं क्या बोल रहा हूँ, सर ने जब मैंगो खिला दिया पैरेट को तो तुम लोग क्यों घबराते हो यार? बुक में प्रिंट में या कहीं पे मान लो बुक में गलत लिखा है, या मान लो किसी से क्लरिकल मिस्टेक हो गई तो उसके पीछे थोड़ी पड़ जाएँगे। सर ने अगर आपको पढ़ा दिया कि पैरट मैंगो खाता है, उसके बच्चे को मैगोट बोलते हैं, हॉर्स डोंकी जेबरा फूल होते हैं तो फूल बोलते हैं, तो है ना वो वही रहेगा, टेंशन मत लिया करो। और अगर टेंशन होती तो यार इतने छोटे बच्चे थोड़ी हो, फोन निकालो और गूगल बाबा जिंदाबाद, हाँ आराम से उस पर चेक कर लो खट से, ठीक, इतने छोटे नहीं हो। चलो इक्यावन मेंबर शुरू में बने, देखो पीस और सिक्योरिटी के लिए 1945 में, और पहले इसके सेक्रेटरी जनरल त्रिगवे ली लिख लिया, और सीएनसी, ग्लोबल वार्मिंग, CO2 ये सब भी देखता है, ये ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ रहा है, तुरंत एक्शन लेगा। First secretary general Trygve Lie from Norway, पहले सिक्योरिटी जनरल कौन बनाए गए? त्रिगवे ली, नॉर्वे के। बात समझ में आई? पहले कौन बनाए गए? त्रिगवे ली, नॉर्वे के। Present secretary general is Antonio Guterres. कौन बनाए गए? एंटोनियो गुतरेस। अभी जो है एंटोनियो गुतरेस, किसी को ना दिखे ना बोल दिया करो सर पहले साइड हो जाओ आप, हमें देखने दो, ठीक है मैं हो गया side. Antonio Guterres from Portugal. मेरा यहाँ खड़े रहना जरूरी नहीं है, बच्चों को पढ़ना जरूरी है। It develops good relation, मैंने क्या बताया, सारे देशों के बीच में अच्छा रिलेशन बना रहे, बना रहे, इसीलिए यूएनओ की स्थापना हुई। यूएनओ बिल्कुल अपने घर की तरह याद रहना चाहिए आपको। यूएनओ United Nations ऑर्गेनाइजेशन, ये जितना भी है ना, W H O, W T O, U N D P, U N H R C, U N H C R, और उसके बाद तुम्हारा I L O, F A O, सब इसी के अंडर में काम करते हैं। सब इसी के क्या है, प्यादे, इसने बिछा रखे हैं शतरंज की बिसात। कह रहा है सब लोग देखते रहो, किसी को कोई दिक्कत ना हो। भाई मैंने जैसे साहिल को अलग काम दे दिया, रुद्राक्षी को बोला तुम्हारा ये काम है, उसके बाद मैंने बोला अंशुमान तुम्हारा ये काम है, फिर मैंने बोला अर्जुन तुम ये काम करोगे, फूड का काम क्रिस्टी करेगी, और किसी को पैसे की दिक्कत है वर्ल्ड बैंक किसको बनाऊं मैं, चलो वर्ल्ड बैंक इसको पृथ्वी को बना देते हैं, तो वर्ल्ड बैंक लोन दे देगा। ये सारे के सारे लोग किसके साथ मिलकर काम करते हैं बच्चों, किसके साथ? यूएनओ के ही अंग हैं। अंग नहीं मतलब इसके अंग के अंग हैं, इसके एक ऑर्गन, एक, एक इसका ऑर्गन है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, उसके अंडर में सब काम करते हैं। उसके, इसके छह ऑर्गन्स हैं। कितने ऑर्गन्स? उंगली से मुझे दिखाओ कितने ऑर्गन्स हैं इसके।
Six main organs are in UNO. United Nation के छह प्रमुख अंग हैं, कौन कौन से जानेंगे। चलो,